प्यारे भाइयों बहनों, यह पृथ्वीलोक एक कर्म क्षेत्र है। यहां इंसान कभी अच्छे कर्म करता है, कभी बुरे कर्म करता है और कभी मिश्रित कर्म करता है। उसके जन्म के संस्कार, अर्थात वो जब पैदा होता है, जैसे परिवार में पैदा होता है, वो वैसा ही कुछ सीखता है। लेकिन कई बार परिस्थितियों के साथ लगकर वो अच्छा होते हुए भी बुरे कर्म कर जाता है। परंतु बुरे कर्म करने वाला इंसान भी जब बाद में परमात्मा में अपने मन को लगाता है, परमात्मा को पुकारता है, तो परमात्मा उसके बुरे कर्मों को इधर-उधर करके उसे अपनी शरण प्रदान कर देते हैं। इसका एक सटीक उदाहरण अजामिल है। अजामिल जो बचपन से ही बहुत संस्कारवान था, जिसने तमाम शास्त्रों का अध्ययन किया था, ब्राह्मण कुल में पैदा हुआ था, किशोरा अवस्था तक अर्थात युवा होने तक, मतलब उसकी शादी भी हो गई और वो बहुत ही अच्छा गृहस्थ था, माता-पिता का भी बहुत सम्मान करता था, आदर देता था। फिर कुछ ऐसी परिस्थितियां उसके साथ हुई कि वो व्यभिचारी हो गया, तमाम पाप भी करने लगा, लूटपाट भी करने लगा और फिर अंत में, अंत में यानी मृत्यु के समय उसने कुछ ऐसा किया कि यमदूत जब उसके जीवात्मा को लेने के लिए आए और निकालकर शरीर से जीवात्मा को लेकर के चल दिए यमलोक की तरफ, तो बीच में ही भगवान विष्णु के पार्षदों ने उन्हें रोक लिया और जबरदस्ती अजामिल की जीवात्मा को उनसे छीनकर बैकुंठ लेकर के चले गए। यमदूत बड़े आश्चर्यचकित हुए, ये कौन है जो हमसे भी अधिक शक्तिशाली हैं और इस पापी के जीवात्मा को छीन करके ले गए हैं। आश्चर्य और अचंभे में पड़े हुए यमदूत कुछ ना कर सके और सीधे पहुंचे यमराज के पास यमलोक में। उन्होंने पूरी कहानी यमराज के सामने रखी और कहा कि ऐसा कैसे हो गया, हम पृथ्वी से जित जो भी मरता है उसकी जीवात्मा को निकालकर यहां लाते हैं आपके सामने, और आप उनके कर्मों के हिसाब से आप उन्हें दंड अथवा पुरस्कार देते हैं। और जब हम उस पापी के जीवात्मा को निकालकर यहां ला रहे थे तो कौन थे वे जो हमसे अधिक शक्तिशाली थे और छीन करके ले गए, आखिर कहां? तो ये जो बातें हैं, ये बातें श्रीमद् भगवत पुराण में हैं और आगे वीडियो में जो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सबके लिए और मेरे स्वयं के लिए भी। तो आपको ये संवाद यमदूतों का और यमराज जी का श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार उसी में जाकर के मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। आप जरा इसे ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से देखिएगा। ये श्रीमद् भागवत महापुराण है, प्रथम खंड, गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित।
इसके छठे स्कंद में तीसरे अध्याय में यम और यमदूतों का संवाद पेज 712 से आरंभ होता है। राजा परीक्षित मुनि सुखदेव जी से पूछते हैं, भगवान देवाधिदेव धर्मराज के बस में सारे जीव हैं और भगवान के पार्षदों ने उन्हीं की आज्ञा भंग भंग कर दी और उनके दूतों को अपमानित कर दिया। अब उनके दूतों ने यमपुरी में जाकर उनसे अजामिल का वृत्तांत कह सुनाया। तब सब कुछ सुनकर उन्होंने अपने यमदूतों से क्या कहा? यमराज कह रहे हैं, दूतों, ये पेज 713 पर, अगले पेज पर, दूतों मेरे अतिरिक्त एक और ही चराचर जगत के स्वामी हैं, उन्हीं में यह संपूर्ण जगत सूत में वस्त्र के समान ओतप्रोत है। उन्हीं के अंश ब्रह्मा, विष्णु और शंकर इस जगत की उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय करते हैं। उन्हीं ने इस सारे जगत को नथे हुए बैल के समान अपने अधीन कर रखा है। इसी पेज पर नीचे, दूतों मैं इंद्र, निश्रति, वरुण, चंद्रमा, अग्नि, शंकर, वायु, सूर्य, ब्रह्मा, बारहों आदित्य, विश्वे देवता, आठों वसु, साध्य, उनचास मरुद, सिद्ध, ग्यारह रुद्र, रजोगुण और तमोगुण से रहित भृगु आदि प्रजापति और बड़े-बड़े देवता सब के सब सत्व प्रधान होने पर भी उनकी माया के अधीन हैं तथा भगवान कब क्या किस रूप में करना चाहते हैं इस बात को नहीं जानते, तब दूसरों की तो बात ही क्या है। 714 पर यमदूतों को समझाते हुए आगे कह रहे हैं, हे दूतों, भागवत धर्म का रहस्य हम बारह व्यक्ति ही जानते हैं। वो बारह व्यक्ति कौन से हैं? ब्रह्मा जी, देवर्षि नारद, भगवान शंकर, सनत कुमार, कपिल देव, स्वयंभुव मनु, प्रहलाद, जनक, भीष्म पितामह, बलि, शुकदेव जी और मैं, अर्थात धर्मराज। इस जगत के जीवों के लिए बस सबसे बड़ा कर्तव्य परम धर्म है कि वे नाम कीर्तन आदि उपायों से भगवान के चरणों में भक्ति भाव प्राप्त कर लें। प्रिय दूतों, भगवान के नामोच्चारण की महिमा तो देखो। अजामिल जैसा पापी भी एक बार नामोच्चारण करने मात्र से मृत्यु पास से छुटकारा पा गया। भगवान के गुण, लीला और नामों का भली भांति कीर्तन मनुष्य को पापों का सर्वथा विनाश कर दे। यह कोई उसका बहुत बड़ा फल नहीं है, क्योंकि अत्यंत पापी अजामिल ने मरने के समय चंचल चित्त से अपने पुत्र का नाम नारायण उच्चारण किया। इस नाम भास मात्र से ही उसके सारे पाप तो क्षीण हो ही गए, मुक्ति भी प्राप्त हो गई। तो प्यारे भाई बहनों, देखिए आपने नाम की महिमा। एक बार कहा अंतिम सांस में नारायण, कातर स्वर में, और हो गया बेड़ा पार। नाम की महिमा भी नामी की तरह से अनंत है, जिसका कोई पारावार है ही नहीं। और उल्टा नाम जपा जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। केवल नाम जपने से वाल्मीकि भी इस ब्रह्म के समान ही हो गए। और इसलिए समुझत सरिस नाम अरु नामी, प्रीत परस पर प्रभु अनुगामी। इसका क्या अर्थ है? नाम और रूप स्वामी और सेवक के समान ही होते हैं। आप नाम लीजिए, रूप पीछे पीछे चला आता है। अर्थात जैसे ही आप किसी का नाम लेते हैं, उसका स्वरूप, उसकी आकृति आपके अंदर बस जाती है, आपके अंतर्मन में वो प्रकट हो जाता है, ठीक सेवक और स्वामी की तरह। इसलिए प्रभु का नाम भी प्रभु की तरह ही फलदायक है। तो वीडियो तो यहीं पर समाप्त करना चाहूंगा। बस आपसे ये जानना चाहूंगा कि क्या अजामिल की वास्तविक कहानी को आप वीडियो के माध्यम से जानना चाहते हैं? यद्यपि आपने अनेक वीडियोस देखे होंगे अजामिल के ऊपर, लेकिन मेरे पास जो जानकारी श्रीमद् भागवत पुराण और गूगल के माध्यम से है, वो सारी के सारी मैं आपके सामने रख दूंगा। तो आपको बहुत सारे तथ्य, बहुत सारी घटनाएं बिल्कुल नई लगेंगी जिन्हें आपने पहले कभी सुना नहीं होगा। और मुझे लगता है कि एक भक्त को उन सभी भक्तों के बारे में भी जानना जरूरी होता है जो इतिहास में अमर हो गए हैं अपने रूप, अपने गुण, अपने स्वभाव के कारण और अपनी भक्ति के कारण। तो यदि आप चाहते हैं तो मैं ऐसे ही और वीडियो लेकर के आपके सामने लाता रहूंगा। कमेंट में आप बताइएगा जरूर। इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।